था ना वो इतना ज़्यादा हेक्टिक गया है। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. I hope so कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है हम लोग भी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, जो संडे को हम लोग शॉपिंग करने गए थे ना, तो मैं ख़रीदने कुछ और गई थी और ख़रीद कर मैं कुछ और ही लेकर आई हूँ। <laughs> बट ये वो चीज़ें थी जो मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरी चाहिए थी। तो मेरे पास ना स्टील की बड़ी वाली प्लेट्स थी जिनका साइज़ काफ़ी अच्छा था, तो उसमें जैसे हम पाए बनाते हैं या कुछ सालन बनाते हैं ना, तो वो काफ़ी अच्छे से सर्व हो जाता था। तो आ, वो हमने नेबर को भेजा था कुछ बनाकर, तो वो अपने साथ ही ले गए शिफ्टिंग के टाइम पर, उन्होंने वापस ही नहीं करी। <laughs> तो मैं ना काफ़ी टाइम से ढूंढ रही थी, बट फाइनली जैसे ही मुझे मिली ना, मैंने फटाफट से ये प्लेट्स ले ली। और मुझे इसके साथ के ना बोल भी चाहिए थे, तो अंकल ने बोला अभी तो इसके सेम मैचिंग वाले बोल नहीं है, आप नेक्स्ट टाइम आके देख लेना। तो मैंने कहा चलो ठीक है, नेक्स्ट टाइम देख लूँगी मैं बोल इसके, और इन प्लेट्स को भी मैं एक बार यूज़ करके देखूँगी कि इसकी क्वालिटी कैसी है। और उसके बाद जी मैंने लिए थे ये दो ग्लास के जार, जो कि मुझे एकदम से देखते ही ध्यान में आया कि यार इसमें अचार भी अच्छा लगेगा, इसमें कुकीज़ और बिस्किट्स वगैरह रखूँगी मैं बच्चों के, वो भी अच्छे लगेंगे। और एयर टाइट कह रहे थे अंकल की काफ़ी, मतलब एयर टाइट है फुली, तो मैंने कहा चलो यूज़ करके देखते हैं। इसकी लिड तो बता रही है कि हाँ जी ये एयर टाइट है, बाकी यूज़ करने पे पता चलेगा। रीज़नेबल प्राइस में मिल रहे थे, मैंने अभी के लिए तो दो ले लिए फ़िलहाल। मैंने कहा चलो चलते फिरते मैं एक दो और उठा लूँगी अगर अच्छे निकले तो। तो बस उसके बाद जी मुझे लेने थे ये तीनों सॉसेस, तो ये बहुत ज़रूरी चाहिए थे मुझे, क्योंकि मेरे पास जो नूडल्स रखे हैं ना चिंग्स के, तो वो बनाने के लिए सॉसेस चाहिए थे। मैंने चिंग्स का मसाला डाल के बनाए थे नूडल्स, तो वो उतने ख़ास नहीं लगे बच्चों को। तो मैंने मेरे ध्यान में था कि जब भी मैं मार्केट निकलूँगी ना तो मैं ये ज़रूर लूँगी। तो मुझे बॉटल्स में चाहिए थे, बट उन्होंने मुझे कहा जी ये ट्राई करके देख लो आप चिंग्स के सैशे, और ये भी अच्छे हैं। तो मैंने कहा चलो पहले यही ट्राई करके देख लेते हैं। तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का एक था I guess, हाँ पच्चीस रुपये का एक था, तो मुझे सही लगा, तो मैंने तीनों ले लिए थे। और बाकी आ, आगे वीडियो में मैं इसका यूज़ भी करूँगी। तो उसके बाद ही मैंने लिया था ये डाबर हनी, तो ये मुझे चाहिए था क्योंकि ग्रीन टी तो मैं पी रही हूँ, उससे मुझे लग रहा है वेट लूज़ पता नहीं हो रहा है नहीं हो रहा है, बट हाँ मैंने ना एक टाइम पे वेट लूज़ करा था शहद और नींबू पी के, तो उससे मेरा थर्टी थर्टी फाइव के जीज़ लूज़ हुआ था कॉलेज टाइम में। तो मतलब मुझे लगा कि वो मेरे लिए इफ़ेक्टिव था। ऑल्दो मुझे अभी थायराइड है, तो जाहिर सी बात है मेटाबॉलिज्म काफ़ी स्लो हो जाता है थायराइड पेशेंट्स का, तो मैंने कहा फिर भी ट्राई करके देखती हूँ मैं, वन मंथ तो मैं शहद नींबू लेती हूँ, अगर मुझे इसके अच्छे रिजल्ट्स मिले ना तो डेफिनेटली मैं इसे कंटिन्यू करूँगी इंशाल्लाह। तो आप लोग भी प्लीज़ दुआ करें कि मेरा वेट लूज़ हो जाए, और वेट काफ़ी ज़्यादा गेन हो रहा है मेरा थायराइड की वजह से।
और जी उसके बाद बच्चों के एक एक ड्रेस लेने थे, तो सादिया की डिमांड थी जी मुझे ना इस तरह का सॉफ्ट फैब्रिक में चाहिए। मैं सादिया के ना एक्चुअली वेलवेट के पजामे लेकर आई थी, तो उनको वो फैब्रिक बहुत पसंद आया था और बार बार मतलब वही पहन रही थी, मुझे ना यही पजामे आप पहनाओ, काफ़ी सॉफ्ट फैब्रिक के। तो बस मैंने कहा चलो ठीक है, एक सादिया के लिए इस तरह का वेलवेट का सूट ले लेती हूँ। ये पूरे सूट मिल रहे थे, ये मुझे भी बहुत पसंद आया था, तो ये लिया था सादिया के लिए। और सेम वेलवेट का ही फैब्रिक का लिया था मैंने सुहान के लिए। तो ये ना बच्चों को बहुत कंफर्टेबल रहते हैं, मतलब चुभते भी नहीं है। ऑल जो विंटर क्लोथ्स होते हैं ना, वो मुझे ऐसा लगता है बच्चों के चुभते हैं, तो बार बार वो रोते हैं। बट ये इस तरह के वेलवेट के जो सूट निकाले हैं ना, तो ये बड़े ज़बरदस्त मुझे अच्छे लगे। तो एक मैंने सुहान के लिए ले लिया था और एक मैंने सादिया के लिए ले लिया था। तो दोनों के ना अलग अलग शॉप से मैंने बाय करे थे, तो मुझे फैब्रिक डिज़ाइन सब बहुत अच्छा लगा था। और ये क्लिप है जी रात के दो बजे की। तो सुहान को खाने थे फ्राइज़ और सादिया सो गई थी, सादिया को भी खाने थे, बट सादिया सो चुकी थी, बहुत उठाने की कोशिश करी बट वो उठी नहीं। तो बस सुहान ने और मैंने खाए और फिर हम लोग सो गए थे। तो यहाँ पर हो गया था नेक्स्ट डे मॉर्निंग में मैंने सबसे पहले उठते ही ना शहद और नींबू वाला पानी पिया। तो इसको बस एक चम्मच आपने शहद लेना है और हाफ़ लेमन स्क्वीज़ कर देना है और गर्म पानी आप इसमें डालें, जितना आप पी सकते हैं ना उसी हिसाब से डालना है पानी, और फिर उसके बाद आप इसको पी लें। इसके हाफ़ एन आवर के बाद ना आप ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। ब्रेकफास्ट में आप कुछ भी लाइट ले सकते हैं या फिर अपना जो भी आप खाते हैं ना डेली, तो उसकी क्वांटिटी को हाफ़ करके ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ना मैं बना रही थी जी सैंडविचेस। तो मैंने जो आ, वो बनाए थे ना बर्गर, तो वो मैं शूट तो नहीं कर पाई थी, बहुत जल्दी जल्दी में मैंने बर्गर बनाए थे। तो बर्गर का थोड़ा सा आलू का जो आ, मिक्सचर होता है ना वो रखा हुआ था मेरे पास, तो मैंने फटाफट से ना उसके सैंडविचेस बना दिए थे सुबह ही सुबह नाश्ते में। तो मैंने कहा चलो ये हो जाएंगे सैंडविच और बाकी मैं जो है पोहा बना लूँगी या फिर कुछ और बना लूँगी अपने लिए। तो फिर इतना टाइम ही नहीं मिला था, फिर मैंने इसमें से हाफ़ सैंडविच ले लिया था। तो बस आपने ना क्वांटिटी, अगर आप भी वेट लॉस स्टार्ट कर रहे हैं ना, तो आपने क्वांटिटी को हाफ़ कर देना है। जो भी आप खाते हैं ना उसकी क्वांटिटी को आप हाफ़ कर दीजिए, तो आप इंशाल्लाह रिज़ल्ट्स आपको ज़रूर मिलेंगे। तो मेरा भी होपफुली यही है कि मुझे भी इंशाल्लाह बहुत जल्द रिज़ल्ट मिलेंगे। तो ये देखिए जी यम्मी से सैंडविचेस बन के हो गए रेडी, ब्रेकफास्ट हो गया है रेडी और हस्बैंड के लिए भी तैयार कर दिया था मैंने ब्रेकफास्ट। तो बस अब नाश्ता करेंगे और फिर उसके बाद बाकी सारे कामों में लगेंगे। ये देखिए ये इनका नया फ़ोन है, अपना फ़ोन दिखाओ।
ये बच्चा नहीं,
इनके सेल निकाल दिए मैंने क्योंकि कल इन्होंने ये गीला कर दिया था। और ये सुहान का फ़ोन है। वेरी गुड, चलो जाओ जाके टीवी देखो दोनों।
अच्छा तो मैं आपको बता रही थी कि मैंने ना थोड़ा सा Kitchen Ki सेटिंग, बहुत थोड़ी सी Kitchen Ki सेटिंग में ना चेंजेस करे, तो उससे भी मुझे काफ़ी मतलब Kitchen देखने में अच्छा लग रहा है। तो मैं आपको दिखाती हूँ मैंने क्या चेंजेस करे। आपके लिए बहुत ही सिली चेंजेस है बट स्टिल वो मैं आपको दिखाती हूँ। आप बताइएगा मुझे कि आपको अच्छा लगे, कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कि आपको अच्छा लगा ये चेंज या फिर पहले वाला ही ठीक था, तो मैं पहले वाली सेटिंग कर दूँगी। तो ये देखें जी, यहाँ पर जो ये रैक खड़ी करी है ना मैंने पहले, वो यहाँ पर थी, ठीक है। तो ये ना मुझे ऐसा लग रहा था यहाँ पर ना कुछ सूट नहीं हो, यहाँ कुछ सूट नहीं हो रही है ये वाली रैक, तो इसको मैंने यहाँ शिफ्ट कर दिया। और ये स्पून स्टैंड जो थे ना वो यहाँ थे, तो उनको मैंने वहाँ शिफ्ट कर दिया। तो बस मुझे लगा कि ये थोड़ी सी सेटिंग ना मुझे चेंज करनी चाहिए। मुझे कुछ जब से मैंने रखी थी ना तब से मुझे ऐसा लगता था कि ये यहाँ पर कुछ फिट नहीं हो रही, तो अब मैंने इस तरह से देखे, मैंने इस तरह से चेंजेस करे इसमें। तो मुझे बताइएगा पहले वाले ही ठीक थे या फिर ये वाले चेंजेस भी मतलब अच्छे लग रहे हैं। तो ये जो मैं ग्लास कंटेनर लेकर आई थी ना, ये मैंने वॉश कर लिया अच्छे से और ड्राई करने के लिए रख दिए मैंने। तो ये जब कम्प्लीटली ड्राई हो जाएंगे ना तो मैं इसमें कुकीज़ और नमकीन फिल करूँगी। तो आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये ठीक लग रही है ना सेटिंग। <laughs> और यहाँ पर जी हो गया हमारा गर्म पानी, कपड़े वॉश कर रही थी मैं, तो मैंने कपड़े वॉश कर लिए हैं और बस अब गर्म पानी पियेंगे थोड़ा सा, और फिर उसके बाद डस्टिंग क्लीनिंग करेंगे और फिर नमाज़ कुरान शरीफ पढ़ेंगे। तो थोड़ी देर बाद मिलते हैं। तो गाइज़ मैंने बनाए हैं बच्चों के लिए ना फ्राइड राइस, तो वो मैं आपको दिखाती हूँ।
नहीं गाइस गाइस नानी याया याया
हाँ नानी या तो वो मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे बने।
guys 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 chicken खाएंगे, मुझे दिखाओ। चिकन खाएंगे खाएंगे।
ये देखें जी मज़े मज़े के, जितनी भी चीज़ें मेरे पास अवेलेबल थी ना बस मैंने वही डाल दी सब, और वो डाल के मैंने बढ़िया से फ्राइड राइस बना लिए बच्चों के लिए। और बच्चों की नाकों तक ना खुशबू चली गई कि हाँ जी घर में कुछ तो चाइनीज़ बन रहा है, क्योंकि मैंने इसमें सोया सॉस, वो जो soya sauce green chilli sauce है ना, तो वो डाल के बनाया मैंने।
खड़े हो, यहाँ खड़े हो जाओ।
लग तो मस्त रहे।
अरे खड़े हो ना।
तो पहले बच्चों को सर्व कर देते हैं,
ठंडा नहीं है गरम।
फिर थोड़ा सा हम भी खा लेंगे।
देखो साबुन तो लगा रही माँ। खोलो।
लो जी बच्चों, चलो बैठो।
मम्मी।
चलो अभी गर्म हो रहे हैं, आराम आराम से खाना, ठीक है। यार आज का जो दिन था ना वो इतना ज़्यादा हेक्टिक गया है, इतना ज़्यादा हेक्टिक गया है। और बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि मैं अम्मी के इतने दिन रहकर आई हूँ, जस्ट एक दिन में मैं वापस आ गई थी, फिर भी ऐसा लग रहा है जैसे काम बहुत ज़्यादा पेंडिंग पड़ा हुआ था। तो कपड़े अभी तक मैंने फ़ोल्ड नहीं करे, कपड़े फ़ोल्ड होने वाले अभी ऐसे ही पड़े। तो अभी टाइम हो गया टेन थर्टी, तो पहले बच्चों को खाना खिला देती हूँ। तो मैंने डिनर में बनाई है जी नहारी, तो बच्चों को अब ये खिलाऊंगी। दोपहर में मैंने फ्राइड राइस बनाए थे, तो बस फिर उसके बाद कपड़े फोल्ड करेंगे। सादिया को सुलाना है क्योंकि सादिया का कल स्कूल है, आज की तो छुट्टी थी ना सादिया की, तो इस वजह से भी मुझे ऐसा लग रहा है लेट उठे ना तो सारे काम लेट हुए। तो मिलूंगी मैं आपसे नेक्स्ट Vlog में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। तो बाय बाय जी, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।